हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे IPC की धारा दो सौ चौरानवे क के बारे में। यदि आप IPC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको IPC की पिछली धाराएं मिल जाएंगी। हम बात करते हैं IPC की धारा दो सौ चौरानवे क के बारे में। ये कहती है lottery कार्यालय रखना, यानी कि कोई व्यक्ति यदि lottery कार्यालय रखता है, lottery निकालने का कार्य करता है और वह राज्य सरकार की अनुमति के बगैर होता है, तो यहां पर IPC की धारा दो सौ चौरानवे क के अंतर्गत उसमें दंड के दंड के प्रावधान किए गए हैं। क्या लिखा हुआ है कि जो कोई ऐसी कोई lottery जो ना तो राज्य सरकार lottery हो और ना ही तत्संबंधी राज्य सरकार द्वारा प्राधिकृत कोई lottery हो, निकालने के प्रयोजन से कोई कार्यालय या स्थान रखेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि छह माह तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से या दोनों से उसको दंडित किया जाएगा। यानी कि कोई व्यक्ति राज्य सरकार के द्वारा प्राधिकृत lottery नहीं, lottery मतलब कि कोई व्यक्ति ऐसी lottery जो राज्य राज्य सरकार द्वारा प्राधिकृत नहीं है रखता है या ऐसे किसी स्थान को रखता है तो वह या कोई कार्यालय रखता है तो उसको छह माह तक की सजा हो सकेगी। यदि वह राज्य सरकार के द्वारा प्राधिकृत lottery है तो फिर कोई सजा यहां पर दंड के प्रावधान उसमें नहीं है। तो अच्छा, इसके अलावा मैं एक चीज और बताई गई है कि यदि देखो कार्यालय रखता है या कार्यालय के लिए कोई स्थान रखता है lottery के लिए तो सजा होगी छह माह तक की और जुर्माना या फिर दोनों उसको हो सकेंगे। लेकिन यदि कोई व्यक्ति lottery निकालने के लिए कोई विज्ञापन करता है, कोई ऐसी चीजें बताता है जो विज्ञापन के अंतर्गत आती हैं lottery से संबंधित, तो फिर उसको जुर्माना हो सकेगा कितना, एक हजार रुपए तक का जुर्माना उसको हो सकेगा यदि कोई lottery से संबंधित कोई विज्ञापन करेगा तो। इसमें लिखा हुआ है कि कोई ऐसी lottery या ticket, lot, संख्या या आकृति निकालने से संबंधित या लागू होने वाली किसी घटना या परिस्थिति पर किसी व्यक्ति के फायदे के लिए किसी राशि को देने की या माल के परिधान की या किसी बात को करने की या किसी बात से प्रवृत्त रहने का की कोई प्रस्तावना प्रकाशित करेगा, प्रकाशित करेगा यानी कि उसका विज्ञापन करेगा, तो वह जुर्माने से जो एक हजार रुपये तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा। यानी कि कोई lottery का विज्ञापन करता है तो एक हजार रुपये का दंड है, और lottery के लिए कार्यालय या स्थान रखता है तो छह माह तक की सजा या जुर्माना या उसको दोनों ही हो सकते हैं। ऐसा क्यों कहा गया? देखो, lottery जो है एक प्रकार का जुआ होती है। अच्छा, इसमें lottery में क्या होता है कि किसी प्रकार की स्किल की यानी कि किसी प्रकार की चतुराई की आवश्यकता नहीं होती। ये भाग्य के ऊपर डिपेंड होता है कि किसी का किसी का भाग्य अच्छा होगा तो उसको lottery खुलेगी। इसलिए यहाँ पर जो है इसको ये एक जुआ है और इसलिए इस पर जो है प्रतिबंध लगाए गए हैं और इसीलिए IPC की धारा दो सौ चौरानवे क के अंतर्गत इसमें दंड के प्रावधान किए गए हैं। अच्छा, इसके आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं lottery के लिए? lottery की सजा IPC की धारा दो सौ चौरानवे का के लिए इसमें है lottery निकालने के प्रयोजन के लिए कोई कार्यालय या स्थान रखना, पहली आवश्यक तत्व। और दूसरी आवश्यक तत्व है ऐसी lottery का सरकार द्वारा प्राधिकृत नहीं होना, यदि कोई इस प्रकार का है तो। और यदि विज्ञापन करेगा तो फिर वो सजा के प्रावधान एक हजार रुपये तक का जुर्माना उसको हो सकेगा। तो इसके संबंध में आज हमने देखा IPC की धारा दो सौ चौरानवे का। यदि आप IPC से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी IPC का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी IPC यहाँ से आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।